नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। तो आज वन टू थ्री मतलब 123 सेक्शन हम देखने वाले हैं टीपीए का। इसके पहले की जो हमारे सेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो आइए देखते हैं जो 123 है वो क्या बात करता है। तो अंतरण कैसे किया जाएगा, मतलब हम दान दे चुके हैं कि दान की परिभाषा 122 में बताई गई है कि दान कैसे दिया जाएगा, ठीक है, कब तक दान को स्वीकार करना होगा। दान में पक्षकार होते हैं कितने, दो पक्षकार होते हैं, एक दाता होता है और एक अदाता होता है, ठीक है। और इसमें संपत्ति कैसी होती है, तो वर्तमान, जंगम या स्थावर संपत्ति का अंतरण होता है। इस सब चीज़ को हम देख चुके हैं। अब इसमें 123 में हम ये देखने वाले हैं कि अंतरण कैसे किया जाएगा, जो दान है वो कैसे दिया जाएगा। तो उसके बारे में बात करता है कि स्थावर संपत्ति के दान के प्रयोजन के लिए वह अंतरण दाता द्वारा या उसकी ओर से हस्ताक्षरित और कम से कम दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा करना होगा। इसमें ये बात बताई गई है कि जहाँ की अंतरण मतलब दान है, यहाँ पर दान का अंतरण होता है, ठीक है। पहली बात तो ये है कि दान का अंतरण कैसे किया जाएगा। तो स्थावर संपत्ति के दान के प्रयोजन के लिए जहाँ की कोई व्यक्ति स्थावर संपत्ति का दान करता है वहाँ अंतरण दाता द्वारा या उसकी ओर से, मतलब या तो दाता या उसकी ओर से कोई भी कम से कम दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित कर दे और रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा, मतलब उसकी रजिस्ट्री होनी चाहिए, रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा और कम से कम दो साक्षी द्वारा उसका दान किया जाएगा जहाँ की स्थावर संपत्ति है। और जहाँ जंगम संपत्ति है, जंगम संपत्ति के दान के प्रयोजन के लिए अंतरण या तो यथापूर्वोक्त प्रकार से हस्ताक्षरित रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा या परिदान द्वारा किया जा सकता है। मतलब इसमें ये बात बताई गई है कि जो स्थावर संपत्ति का दान है वो कितने भी मूल्य की संपत्ति हो, स्थावर संपत्ति, उसका दान केवल और केवल रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा ही कराया जाएगा और उसमें कम से कम दो साक्षी द्वारा अनुप्रमाणित उसका कराना जरूरी होता है, ठीक है। दो साक्षी द्वारा उसका अनुप्रमाणित हो और रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा होना चाहिए। अब दूसरी बात इसमें ये करता है कि जंगम संपत्ति, अगर जंगम संपत्ति का दान है तो वो कैसे कर सकते हैं, तो जंगम संपत्ति के लिए कहता है या तो वो जैसे पूर्व जैसे स्थावर संपत्ति के लिए बताया गया है, मतलब लिखित रजिस्ट्रीकृत या दो साक्षी द्वारा करा सकता है, दो साक्षियों द्वारा अनुप्रमाणित करा सकता है। और यदि वो चाहे, इसके लिए ऑप्शन है जंगम संपत्ति के लिए, या तो वो ऐसा करा दे जैसे स्थावर संपत्ति का कराता है अंतरण, और यदि वो चाहे लिखित द्वारा या परिदान द्वारा किया जा सकता है। ये मतलब या तो परिदान करके, मतलब कब्जा देकर संपत्ति को देकर कि ये है दान ले लो, ये जंगम संपत्ति है, तो वो ऐसा कर सकता है। परंतु यदि ये स्थावर संपत्ति है तो उसके लिए ये कंपलसरी है कि वह उसका रजिस्ट्रीकृत लिखित द्वारा ही होगी। और जंगम संपत्ति के पास उसके पास ऑप्शन रहता है, या तो वो रजिस्ट्रीकृत करा ले लिखित द्वारा या फिर वो परिदान द्वारा, मतलब संपत्ति को देकर भी दान किया जा सकता है। ऐसा परिदान उसी प्रकार से किया जा सकेगा जैसा बेचा हुआ माल परिदत्त किया जा सकता हो।
मतलब जो उसे संपत्ति दी जाएगी, ऐसा परिदान जब वह देता है, उसी प्रकार से किया जाएगा। मतलब जब उसी प्रकार मतलब जब अपन लोग किसी को संपत्ति बेच देते हैं तो उस पर अपन का किसी प्रकार का हक नहीं रहता है। तो इसमें यही बताया गया है कि परिदान उसी प्रकार से किया जाएगा जैसे बेचा हुआ माल परिदत्त किया जा सकता हो। बेचे हुए माल को अपन जैसे परिदत्त किए कर सकते हैं, जैसे बेच बेच दिया हो माल, उसे जैसे दे सकते हैं, वैसे ही हम संपत्ति का यहाँ पर परिदान करते हैं। तो I hope दोस्तों आपको कुछ, आपको समझ में आ रहा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप सपोर्ट कर सकते हैं, यदि कोई कमी लगती है तो बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.